नमस्कार दोस्तों, आप सभी को defence pick के एक और नए वीडियो में स्वागत है। तो आज हम दो टॉपिक्स को कवर करेंगे, जिसमें एक रिपोर्ट तो है आईएफ के AWACS फ्लीट के ऊपर और जो दूसरा अपडेट रहेगा वो रहेगा इजिप्ट के साथ तेजस डील के ऊपर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आते हैं इंडियन एयरफोर्स के AWACS फ्लीट के ऊपर। तो आज आईएफ के AWACS के ऊपर एक अपडेट आया है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि आईएफ के द्वारा जो AWACS लीज पे लेने का डिसीजन बनाया गया था ताकि हमारे जो कैपेबिलिटी गैप है वो फिल किया जा सके, तो उसके रिस्पॉन्स में कोई भी ऑफर ग्लोबल मार्केट से नहीं आया है, जो कि आईएफ चाहता था कोई करंट ऑपरेटर या मैन्युफैक्चरर से लेने का, मगर ये डिसीजन आगे नहीं बढ़ पाया, क्योंकि आप अगर ग्लोबल मार्केट पे AWACS के मैन्युफैक्चरर्स को देखें तो कुछ गिने चुने कंपनीज ही इन AWACS को बनाता है। तो फिलहाल सिचुएशन ये बन चुका है कि पिछले कुछ दशक से आईएफ का AWACS स्ट्रेंथ तो इंक्रीज हो ही नहीं रहा और फिलहाल इसका कोई कंक्लूजन भी नहीं निकल रहा। आईएफ के करंट AWACS फ्लीट को अगर देखें तो आईएफ के पास प्रेजेंट में थ्री falcon AWACS हैं, जो कि इजरायली E L W twenty ninety radar है और बेस्ड है I L seventy six पे। ये बेसिकली एक ए एस रडार है जो ऑपरेट होता है एल बैंड फ्रीक्वेंसी में। साथ ही ये 400 किलोमीटर के रेंज के साथ 360 डिग्री कवरेज प्रोवाइड कराने में कैपेबल है। इसके अलावा है टोटल थ्री यूनिट्स में देसी नेत्र मार्क वन AWACS, जिसमें से दो आईएफ में ऑपरेशनल है और एक डीआरडीओ के पास है टेस्ट बेड के तौर पे। ये बेस्ड है यार जो 145 में, इसका रेंज है 250 किलोमीटर और ये 240 डिग्री का कवरेज प्रोवाइड कराता है। यानी आईएफ के पास टोटल अभी फाइव AWACS ही मौजूद है। अगर आईएफ के प्लान्स की बात करें तो आईएफ दो falcon AWACS को खरीदना चाहता था, मगर I L seventy six के कॉस्ट की वजह से इस डील में कोई भी रिजल्ट नहीं निकला। वही दूसरी तरफ आईएफ दो नेत्र मार्क वन भी खरीदना चाहता था, मगर फिलहाल इसका भी कोई कंक्लूजन नहीं रहा। पिछले साल सीसीएस द्वारा छह netra NG के भी ऑर्डर को क्लियर किया गया था, जो कि 240 डिग्री का ही कवरेज देगा, मगर इसके नोज कोन में भी एक पैनल को ऐड किया जाएगा जो इसके फ्रंट कवरेज को इंक्रीज करेगा। ये बेस रहेगा एयर इंडिया के X A three twenty one platform पे, मगर अभी तक इसके ऊपर भी कोई अपडेट नहीं आया है। यानी इन सिक्स AWACS के डिलीवर हो जाने के बाद आईएफ के पास AWACS का नंबर रहेगा टोटल 11 यूनिट्स। डीआरडीओ के द्वारा पास्ट में आईएफ को एक ऑफर दिया गया था, जिसमें DRDO C two nine five aircraft को कन्वर्ट करता नेत्र के बेस प्लेटफॉर्म के तौर पे, जो कि काफी ज्यादा हेल्पफुल रहता आईएफ के लिए, क्योंकि ये इंडिया में ही मैन्युफैक्चर हो रहा है। मगर इसके ऊपर आगे कोई डिसीजन नहीं लिया गया। तो फिलहाल अगर हम पाकिस्तान के साथ भी कंपैरिजन करते हैं तो पाकिस्तान के पास भी इलेवन AWACS मौजूद है, तो हमें जल्द से जल्द हमारे AWACS फ्लीट को इंक्रीज करना पड़ेगा। बात करें आज के दूसरे अपडेट की जो आ रहा है इजिप्ट से, तो आज वेऑन के द्वारा एक आर्टिकल को पब्लिश किया गया है, जिसमें बताया गया है कि इस साल रिपब्लिक डे परेड में इजिप्ट को स्पेशल गेस्ट के तौर पे इन्वाइट किया गया है। तो 24 जनवरी में इजिप्ट के प्रेसिडेंट अल सीसी इंडिया आएंगे, जिसमें एग्रीकल्चर और काउंटर टेररिज्म के साथ साथ डिफेंस फैक्टर में भी बात किया जाएगा। तो जैसे कि Egypt India के होम ग्रोन डिफेंस टेक्नोलॉजीज में इंटरेस्टेड है, जिसमें शामिल है LCA, radar technology, Akash system, DRDO के सौ और प्रलय जैसे मिसाइल्स।
तो इस विजिट में इन इक्विपमेंट्स के खरीद के ऊपर कुछ बात आगे बढ़ सकता है। फिलहाल तो रिपोर्ट्स के अनुसार इजिप्ट द्वारा एफ ए फिफ्टी को ही चूज किया गया है, मगर अभी भी ऑफिशियली ये क्लियर नहीं है, तो हमें लास्ट तक देखना होगा इसका रिजल्ट क्या निकलता है। इसके ऊपर आपका क्या ओपिनियन है कमेंट में जरूर बताइए। इसी अपडेट के साथ हम इस वीडियो को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में Jai Hind जरूर लिखें। स्वस्थ रहिए, Jai Hind.